अच्छा नैक्स्ट हमने कहा था लेजर में ना लेजर में दो चीज़ें चाहिए एक तो आपके पास उसे और दूसरी चीज़ क्या थी पॉपूलेशन इन्वर्जन आज हमने पड़ना पॉपूलेशन इनवर्जन ठीक इसे देख लो यह क्या बला है पापूलेशन इन्वरिजन कल मैंने थोड़ा सा आइडिया दिया था वो चाइना वाला वैसे ही उनकी बाद ही एक साइड पर होगी थे तो वो मुआइदा जो सी पैका वो इसी काम आ रहा है तो सेम इदर पापूलेशन इन्वरिजन जो है और एक का नाम था Gustav Herz इन्होंने एक नई चीज दर्याफ्ट की इन्होंने जो नई चीज दर्याफ्ट किसको बोलते है Metastable State ठीक है Metastable States Metastable States क्या है अब देखो हमारे पास ये Ground Level है Easy ये आपका कोम सा Level है Excited Level Anyone ठीक है अब आपका एटम इधर से इनर्जी लेकर कहां पर चला जाता है एकसाइटीड लैवल में यह इस एकसाइटीड लैवल में कुछ लम迎ाथ तक रहता है हमें पता है कि इसने वापस आना जरूर है कबी ना कभी तो इसने आना जरूर है जिते जिखोते होते हैं आगे वापस खुलोएगी ज़रूर अब इदर ये कितनी देर रह सकता है टैन की पावर माइनस एड सेकंड रह सकता है बस ठीक है उसके बाद इसने ट्रांजिशन यानि के रिटान बैक ट्रांजिशन बोलते है जब वह अपने शेल्स को चैनज करता है या इनर्जीज को चैनज करता तो इसके बाद एलेक्ट्रोन नैंक कर लेंगे हाई से लोए तो ऐटम ने भी हाईizer से लोए आए गा तो यह क्या करेगा एक फटोन को इमिट करेंगा अब इसके अंदर ना उन्होंने देखा इन दो बंदों ने एक एक्सपेरिमेंट कर रहे तो इस तरह इन्होंने एक चीज देखे आई निजिशन लेवल को चाह करते हुए इन्हों का कुछ ऐसी स्टेट भी देग्जिस्ट करती है कुछ ऐसी रेंडम स्टेट भी यहां पर ए बलके कुछ लमहात रह सकता है हमने का वह कुम से उसने का जरी वो तो शैल होते हैं जिसमें एलेक्ट्रोन क्या होता है लोड से हायर में जाकर अपनी रिजाइड करता है भूंगता रहते हैं यहां पर ना कुछ एटम के इसी स्टेट का नाम उन्होंने क्या दिया मैटा stable का मतलब क्या है कि जिसमें आप ज्यादा देट तक इजली रिजाइड कर सकते हो अब इसका जो लेवल था ये कितना था इसका जो time limit था वो था 10 की power minus 3 seconds कौन ज्याद है minus 3 वाला स्याद है तो कितने का फरकार है 5 का 5 का मतलब क्या बना 10 की power 5 कितना होता है लाख एक लाख गुना मतलब एक लाख time वो जो फरक है किसका इन दोनों के दर्मियान में इसका मतलब है कि जहां पर electron 10 की power minus 8 seconds रहता था इस state में electron कितनी देर तक रह सकता है 10 की power minus 3 seconds ये state उन्होंने द्रियाफ्त की और इसका नाम क्या रखा उन्होंने मेटा स्टेबल स्टेट अब हमने यहां पर क्या देखना है अब हमने देखना है पॉपुलेशन इनवर्जन मेटा वर्स नहीं है और वह लग चीज़ है अब यह हमारे पास है जी ग्राउंड लेवल्स और यह आपके पास इवन और यह हैं आपके पास मैटा स्टेबल स्टेट अब पॉपुलेशन इनवर्जन क्या है पॉपुलेशन इवर्जन, इसके दिर्म्यान रहा है यहां इसको बोलते हैं इवल्स इदर बेंच मैं यहां पर पड़े हुआ है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दाइटम्स पड़े हैं और इन में से कोई दो चार गए हुआ है इस जगह ठीक है अब यह दो चार जब नीचे आएंगे तो दो ही इमिट होंगे तो जब यह दो नीचे आएंगे तो दो इमिट होंगे लेकिन अगर यह उल्ट हो जाए क्या हो मिजोटी अफ एलेक्टरों कहां पर हो और यह मिजोटी अफ एटम्स कहां हो और बिलकुल कम कहां पर हो इजी में यानि के ग्राउंड लेवल पर तदाद क्या हो जाए ग्राउंड लेवल पर तदाद ना होने के बराबर हो जाए या कम हो जाए लैट स्पोज यहां पर कितने हो गए और ज्यादा तर कहां पर चले गया है किसी भी एक्साइटी स्टेट में यानिकर इस स्टेट क उनकी ground state से उठाकर higher state में फैंक रहे होते हो किसको अचीव करने के लिए population inversion को इसको कहते है optical pumping pump नहीं मारना pump जैसे मारते हैं किसी lower level की चीज को उठाकर higher पर फैंकते हैं जैसे पानी है पानी को lower level से उठाकर नहीं फैंक देता है level पर वैसे ही pumping कैलाता है इस वर्ड को क्या बोलते हैं optical pumping क्या होता है कि lower energy electrons को excited state में पुचाने का काम जो होता है इसको lower वो क्या बोलते है optical pumping और जब यह हैं वो भी बताता हूं तो यह वाला काम वो कर देता है आप्टिकल pumping हो जाती है और यह काम किसके थुरू हो रहा होता है पापॉलेशन इंवर्जन का optical pumping के थुरू अब होगा क्या अब आपको पता है अभी सिर्फ एक चीज़ें में रखो अब आपको पता है कि यह जब खुद भाखुद सारे नीचे आएंगे तो यह क्या emit करेंगे photons और सब क्या photons चुकर सारे नीचे आ रहे हैं सेम energy difference है तो सब की frequency क्या होगी सेम होगी तो एक ही color मिलेगा यानि colors में बात कर लेता है red green blue या लो कोई भी ठीक है और जब यह नीचे आ रहे होते हैं तो सब सब सेम टाइम पर आएंगे जब यह सब सेम टाइम पर आएंगे तो सब का phase क्या हो जाएगा सेम लेकिन यह spontaneous में नहीं हो सकता कौन से वाले में spontaneous कुंके देखो जो पहले गया है उसका time शुरू हो गया जो बाद में गया उसका time तो वह difference तो सेम है difference शो करता है आपकी इमिट होने वाली frequency को वो तो सब का क्या होगा सेम बट क्या होगा कोई जल्दी निकल रहा है कोई बाद में निकल रहा है जो इस सेट पर निकलने वाला वो करीब है यह दूर है तो phase में क्या आजएगा difference यह जो emission होना यह spontaneous होना है लेकिन laser के लिए क्या होगा कि यह कौन सा चाहिए लेजर के लिए कौन सा चाहिए stimulated stimulated का मतलब क्या होगा कि यह कदम सारे क्या करें भाई जैसी एक photon आए इसी frequency का लैट सब्सक्राइब इस इनर्जी के difference का photon आए तो उसके आते ही सारे क्या करें यह कदम बचाड करतें नीचे जब यह कदम क करेंगे तो सबका phase क्या हो जाएगा same ठीक है direction में में भी तोई उपर नीचे हो जाए लेकिन जब सारे आ जाएंगे तो हम कहेंगे लेजर action शुरू हो गया action Jackson क्या शुरू हो गया laser action लेजर ने जा रहा होगा पहला आ रहा हो रस्ते में प्पैर दित ओड़endo read विक्रू गरेंने झीए तैंको फिर क्या करते हैं इसमें कि उसमें अभी हम जल्दी जल्दी तो इदर हमें एक गुना ज्यादा क्या मिल रहा है ताइम का फैक्टर ज्यादा मिल रहा है तो यह सारे इदर पढ़े होंगी फिर हम जल्दी से फैंकिंग है फटोन तो सारे इकटे गिरेंगे क्योंकि उप्रावाले में भी फेटों शुरू भी हुआ कि जो गया था वह वापिस आ रहा है उसुने का सर्फ इसम पृर कैसे भीजें ये स्टेट एक्जिस्ट करती नहीं जाते हुआ गारी कि वहें स्टेट जो है यह इनके द्रम्यान में हमें सर इस इसमें बार्पण जा कर सकता है इसवह इस का्रपर एकष्टी ए क्षुक्त में बश you Aaा में लुकने नाम किया दिया श्लिक líり ओर इसको से कहा है एक जुगार करतwyn आप पहिंगू ना इसमें आप फैंको किसमें इसमें जब यह सारे आपके तो अब यह क्या करें गे यह寂जसली नीचे आएंगे तो यह डिरेक्ट e1 में नहीं आएंगे बलके क्या करेंगे e2 में चले जाएंगे e2 इस यूर मैटास्टेबल से वो कहता है कि सब्सक्राइब तो हम इदर भेज नहीं सकता है क्योंकि e2 का टाइम क्या है e3 का टाइम क्या है माइनस 8 तो इतने कम टाइम में यह क्या करेंगे सारे वापिस आएंगे और वापिस आते वक्त यह रस्ते में जिने स्टेट मिलेगी मैटास्टेबल से उसमें क्या कर लेंगे रुक जाएंगे जब यह इसमें रुक जाएंगे तो इधर से multiple आ रहे हैं तो क्या होगा कि यहां से तो उपर जा रहे थे जाने किस time कम है आने का जादा हो गया किसकी वज़ा से meta stable state की है तो यहां पर क्या हो जाएगा क्योंकि यह meta stable state है इसका time 10 की power minus 3 है मैंने भी उपर बताया था वो तो उपताया था आपको याद हो चैप्टर नमबर इसी चैप्टर के स्टार्ट में हमने पढ़ा था हाइटोजन के अंदर एलेक्ट्रोन कितना है एक लेकिन उसकी spectral lines कैसी है multiple क्यों क्योंकि जो electron किसी higher में गया तो वो पहले में कैसे आ सकता है पांच्वे में चोथे में चोथे से यानि कि अपनी नीचे वाली स्टेट में रेस्ट करकर क्या आएगा जिसके वैसे हार line की एक अलाग क्या निकलती थी wavelength समझाई same तो वो इधर अब जिसकी वज़ा से इधर क्या पढ़ जाएगा क्योंकि इसका time का 10 की power इसके अंदर क्या पढ़ जाएगा रश पढ़ जाएगा और इधर क्या होजएगा इधर तकरीबर काफी काम पढ़े होंगा और इधर क्या होजएगा रश अब क्या करेंगे मतलब कि ये वाला काम अभी हम जो कर रहे थे इसमें भेजने की बजाए हम थ्री में भेज रहे थे वो असल में हम क्या कर रहे थे इस प्रोसेस को कर रहे थे pumping को pumping कैसे करते हैं वो भी आगे helium neon में देखते हैं और क्या chief कर ली हमने population inversion हो गया रही chief तीसरा अब क्या काम करना है stimulated emission को रवाना है stimulated emission के लिए क्या करेंगे इन इनर्जी डिफरंस इस इनर्जी डिफरंस का क्या फैंकेंगे इदर photon e2 और e1 का जैसे वह आकर धड़क कि इदर गिरेगा तो इन सब को क्या करेगा आज़ो बहुत चले यह सारी नीचे आएंगे और जब यह नीचे आएंगे तो क्या होगा एदर ऐसे करके क्या निकलनी शुरू हो जाएंगे और यही आगे फिर क्या काम करना शुरू करेंगे इसका आगे वाला पहरा मैं हीलियों नियुन के बाद पढ़ता हूं इसके आगे एक पहरा है वुकुत दिखाओ ना मैंने यहां तक बताया ठीक है यह यह देखो यहां तक ठीक है कोहरेंट होंगे से यह वाला जो पहरा ना यह मैं इस हीलियम नियॉन पढ़ा दूँ फिर पढ़ाता हूं कि वो शीशे शीशे क्यों लगाए होते है अच्छा हाँ इसके बाद वो यूसी देखी है चलती लेजर वो रात में जो शादियों में चलती है या वो दूर दूर आप अगर उस लेजर को देखो ना बिल्कुल साफ आपकी अबो वा ना एटमोसफिर साफ हो तो नजर नहीं आती वो सिरभ आपको तब नजर आएगी जब आप उसकी डिरेक्शन में देखो या बिल्कुल उसके किसी भी अंगल देखो पूह नजर नहीं आएगी देखो यहां से जा रही है ना तो मैं इधर सर देखो नहाएगी या मेरी तरफ आ रही है उधर से जड़ते हूँ वह काते हैं सर हमें तो एब तो इसे भी नजर आती हो आपको नजर पता क्यूंागी है ड़स्ट पार्ट हमारे पास laser वो सारे photons एक ही direction में निकल रहे है तो वो scattering नहीं कर रहे है light जो हमें scattering की वज़ा से नजर आ रही है ना यह जो फैल रहा है scatter होती है तो वो फैलती है जिसकी वज़ा से हमें वो नजर आती है अगर आप देखो तो dust particle उसके अंदर हिसा होते हैं वो नहीं होगा तो हम नजर नहीं आती है अच्छा अब हमारे हमने क्या बढ़ना आगे अच्छा इन दो बंदों ने वो यह स्टेट द्रियाफ्ट की थी जेम्स फ्रैंक्स और गोस्टिक हर्ड्स नहीं अब आगे हमारे पास है अच्छा वो जब प्रोसस होगा जब stimulated emission शुरू हो गया ना stimulated emission शुरू हो गया पापलिशन इमर्जन पहले हुए थी उसको हम प्रोसस में बोलते हैं laser action क्या हो गया laser का action अभी तो बताया laser action शुरू हो गया अब हम पढ़ते हैं कौन सी यह आपके बुक के अंदर है helium neon laser यह उन्हें बड़ा लिफ नहीं अभी ऐसी आर ठीक है क्या काम है चलो अभी uses में आजेंगा इसका क्या काम है अच्छा helium neon laser देखते हैं हम इसमें क्या है इसके अंदर देखो आपके पास जो 60 रुपय वाली भी लेजर है ना उसके अंदर भी यही होता है ठीक है laser की मुक्तलिफ टाइप सेंगे solid laser liquid laser gaseous laser semi conductor laser ठीक है semi conductor laser देखी किसीने प्रोटेक्शन ले यूज होती है यह सारी laser है यार तुमने marvel की movies नहीं देखी iron man और यह सारी यह जो ऐसे करके से मारता है और वो guns जो aliens के पास होती है उनमेंसे वह पानी थोड़ी ना निकलता है उनमेंसे लेजर निकलती है वह सारी देखो ना laser में कितनी power है इवन के laser वह जो laser technology वह बंदा काट थे पूरा हां जी इतनी intense होती है laser पानी कोई बंदा पूछेगा पानी से आप दवार काट लोगे कट जेगी हां जी पानी से जवार करें हां जी टेकनोलजी तनी डिवांस हो इवन के वह आजकल एड़ आरी होती है दरास पे और अली एक्सप्रेस पे वह क्या होता है वह पांपस है उसके पास उस पांप को ऐसे करके रहे हैं बिलकुल बरीक फाइन कर लो अब उसका अगे गत्ता समझाता हूं यह होता क्या है फिर इसकी जो दो तीन जो वैल्यूज है उसके लिए आपको पता देता हूं लो यह देखो यह मेरे पास आई एक डबा इस डबे को नाम देंगे हम ट्यूब का ट्यूब कौन से होगी डिस्चार्ज ट्यूब क्यों इसमें क्या होना है अब इसके अंदर आमारे पास एक helium होगी और एक helium जो है वह इसका 55% होगी टोटल फैक्टर का और यह कितना होगी टोटल होगी 100 अनके जो टोटल इसके अंदर गास भरी हुई है वह 100 पर्संट जिसमें से 15 नियूद बहुर देते हैं और बाकी हीलियम ठीक आच्छा सॉलिड स्टेट वो जो हमारे पास है वो आपने देखे होंगे रिमोट में भी लगे होता है यह चोटे-चोटे लेडी टाइप यह भी लेजर की फैक्टर में डाल देते ने अच्छा 15 परसेंट हो 50 परसेंट इसके अंदर अब ज्यादा है आपके पास हीलियम और काम में नियो कुद्रत की तरफ से इन दोनों की मैटर स्टेबल स्टेट तकरीबन सेम है तकरीबन इसकी कितनी है इसकी मैं लिख देता हूं इसकी है 20.61 और इस भाई की है 20.66 तकरीबन यह सेम है जिरफ फरक किसका है अच्छा अब इसके अंदर हमारे पढ़े हैं दोनों कौन हीलियम भी पढ़िया और नियोन भी अब यह जो डॉट्स हैं यह मैं आपको शो करवा रहा हूं हीलियम के ठीक है और यह वाले जो डॉट्स हैं यह बड़े बड़े अंडे यह शो करवा रहा हूं किसके मुलकियों के अंडे अच्छा अब क्या होगा अब इसी प्रोसेस को थोड़ा आग्यम करते हैं यह समयलो डायग्राम आपको सारे टॉपिक यह और यह कभी कभी आ जाता है ठीक है अच्छा यह डायग्राम नहीं बनाए बुक ने अब क्या होगा अब जैसे डिस्चार्ज यहां से आप इसको बैटरी से कुनेक्ट करोगे ट्यूब को तो इस ट्यूब के अंदर क्या फ्लोग करने शुरू कर देंगे अलेक्ट्रों हाई करेंट की बजा से अब जो अलेक्ट्रों इन में से एटम्स को क्या कर ले स्ट्राइक करें तो क्या होगा क्या होगा क्या होगा क्या होगा क्या होगा कि यह एटम्स जो ग्राउंड स्टेट में थे यह कहां पर चले जाएंगे एक्साइटी स्टेट कहां पर चले जाएंगे एक्साइटी स्टेट में अब एलेक्ट्रोन इनके चाचे का बेटा तो है नहीं जो सिरफ हीलियम को टक्र मारेगा क्या करेगा दोनों को टक्र मारेगा लेकिन एलेक्ट्रोन तो साड़े एटम्स को क्या नहीं कर सकेंगे एकसाइट नहीं कर सकेंगे यानि कि कुछ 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 जो होंगे यह जो मैं open dot बना रहा हूं यह जो खुले circles बना रहा हूं इन circles का मतलब है कि यह atom क्या हो चुके है excite ठीक है किसके हरे वाले किसके थे neon के ठीक है और निले वाले helium के helium के भी कुछ कुछ क्या हो जाएंगे excite ठीक हो जाएंगे यह जाएंगे यह ले होन खुछ है यह क्या हो गए कुछ एक्साइट हो गए और कुछ अभी अपनी original हालत में पड़े हैं अब अगला क्या होगा अब आपको पता है कि यह spontaneous ली population in virgin में meta stable में आने के लिए क्या करेंगे random direction में क्या emit कर देंगे photon photons कौन हीलियम के कुछ helium के atoms अभी भी क्या होंगे excited पड़े होंगे कुछ emit कर देंगे कुछ already पड़े होंगे अब आपको पड़े वो जो excited होंगे वो भी मैं आपको बताता हूं जो मैंने पड़ाना था अब यह वाले जो items हैं जो क्या नहीं है excited नहीं है यह बचारे पड़े होंगे अब इनको क्या करेंगे इनको यह electrons जो करेंगे इनको भी करेंगे excited अब यह जो helium के atoms हैं यह क्या पड़ेंगे यह अपनी कितनी energy state को लेके बैठे हुआ हैं 20.61 अब यह जब टकर मारेंगे किसको नियोन के atoms को नियोन आखे इनको मारेगा यह जाकर मारेंगे मतलब अगर आपने किसी में टकर मारनी हो तो उसको बलाओगे मेरे पास आकर मारनी होगे खुद जाओगे तो इसका मतल हम जी आभे बैल मुझे मार बैल पागल थोड़ी अब क्या होगा कि यह वाले भाई साब जिनके पास क्या थे इनर्जी थी यह खाली इनर्जी नहीं रखेंगे कौन सी समझ भी आंदा है गाना जरा तो ट्यून ते लाया है अच्छा अब यह जो इलियम के अटम्स हैं इनके पास इतनी तो है कौन सी स्टेट की अपनी मैटा स्टेबल स्टेट की पड़ा रहा कि हायर से जब लोर आएंगे मैटा स्टेबल में तो एक फटों यह निकाल चुके हों वह कहां पर आगे अपनी मैटा स्टेबल स्टेट में क्योंकर यह लॉंग टाम इंग्सिस्ट करनी है इधर कम होंगे जो बिल्कुल ग्राउंड में जाएंग और इमिट करनेंगे ज़्यादा तर किसमें चले जाएंगे अपनी मैटा लेकिन स्टील अभी कौन से प्रोसस मे लिखा हुआ है यह सारे यूनेट किसमें है इवी में यह सारे यूनेट जो इधर था ठीक है इनके पास कितनी है 20.61 अब जो है टम हीलियम के एक्साइट नहीं हुए नियोन के सोरी यह चलते फिरते मूव्मेंट कर रहे होंगे हीलियम के इनकी यह वाली इनर्जी क्या होगी क्योंकि इसने अगर टकर मारनी है इतनी इनर्जी तो इसके पास है और यह वाली इनर्जी कौन सी होगी क्योंकि यह क्या कर रहे हैं हरकत कर रहे हैं और यह वाली इनकी क्या बन जागी इसका मतलब है जब यह एक हीलियम का बंदा इससे क्या मारेगा टकर किसको नियोन को त और वह नियोन का एकसाइटेड लेवल है या मैता इस्टेड लेवल है। अब कुछ यह होगा कि यहां पर मोस्ट ली अपनी इनर्जी क्या कर चुक्छे होंगे यह नीले वाले कूंसे थे। हीलियम के यह अपनी इनर्जी मोसली क्या कर चुके है किसको नियॉन को और जो कम कम नियॉन के अन एक्साइटिड थे वह अपनी मैटा स्टेबल स्टेट में चलेगे जादा तर उनकी क्या मेजर्टी जादा तर उनकी मेजर्टी किसमें चलेगी है मैटा स्टेबल स्टेट किस नहीं चार से उनको जब टक्र लगेखे तो मोमेंटम क्या होगा पूरे का पूरा ट्रांसफर हो जा होगा तो वो entire कहां पर चले जाएंगे अपनी मेटास्टेबल स्टेट में अब मेटर स्टेबल स्टेट में चलेगे? कौन? इसका मतलब यह हुआ कि बहुत कम कहां पर पड़े हैं? ग्राउंड में और ज्ञादा कहां पर पड़े हैं? क्या हो गया? Population inversion हो गया, क्या हो गया यहां पर Neon नहीं करना है अभी रुक जाँ, सारे कहां पर चलेगे, इदर अब क्या होगा, Neon साब जादा तर अपनी अवाम को कहां पर ले चुके है Matter, तो यहां पर क्या चीव हो गया, Population inversion जब Population inversion हो गया, इसका मतलब आप किस चीज़ की जरूरत है, एक photon की, जिसने क्या करवाना है Stimulated emission करवाना है, तो यहां से कोई एक random, आप में से कोई एक photon, यह कोई भी एक atom, इसमें से क्या emit कर देता है कोई भी जो पहले से पढ़ा था, वो क्या emit कर देता है अपना तो यह atoms वापस जब return मार रहे होते हैं, किसमें अपनी Ground state में तो नहीं आते खैर, यह से एक उपर वाली state है, 18.7 उसमें आ रहे होते हैं तो यह उसमें आते आते क्या emit करना शुरू कर देते हैं, इसके साथ along इसके क्या पढ़े होंगे Helium के, यह क्या होंगे, यह इधर से क्या emit करेगा Photons, और Photons का यहां पर, अब एक बंदे ने काम शुरू कर दिया अब यह Photons, स्टेर डिस्टार्टूब में पढ़े हैं, तो डिस्टार्टूब यह काम सारा प्रोसस बैक अड़ यह भी हो रहा है इसका मतलब है, कि जो atoms वापिस आ रहे थे, वो वापिस पिर कहां चले गए उपर, फिर अभी भी काम क्या हो रहा है, पापॉलेशन इन वर्जन अभी भी अचीवड है तो कंटिन्यूसली क्या मीटोनी शुरू हो जाती है Photons, और वो Photons क्या होते हैं, चुंके Random Direction में निकलने हैं तो यहां से Laser हमें कैसी चाहिए, एक Direction में, Unidirectional होती है Laser एक ही Color की होती है, एक ही फिरकाओं सबका Face क्या होता है Same, तो फिर यह क्या से करेंगे इसके लिए क्या करते हैं, हम इदर और इदर इस Tube के Mirrors लगा देते हैं यह होता है Total 100% Mirrors, यह वाला यह क्या होगा 100% Mirrors, हमारी Tube इदर से निकलने हैं तो यानि कि जो इदर आए, Photons, चुँए Light है, Light को वो क्या कर सकता है Mirrors तो यह वापस जाएंगे अगर तो यहां पर यह आए, किसी ना किसी एंगल पर तो यह उसी एंगल पर क्या करेंगे Reflect होंगे, क्योंकि laws of reflection होबे होगा लेकिन जो आया बिल्कुल इदर, सीधे ऐसे इदर बिल्कुल ऐसे Center पर, यानि कि Zero के अंगल पर वो कैसे जाएगा Zero के अंगल पर तो जो आगे वाला mirror है, अगर यह भी mirror हो तो वो इसके अंदर यह ऐसे ऐसे करते रहेंगे तो फिर इसको क्या करना है आपने वापस गया लेकिन अगराया तो वो सीधा इसमें नें कुछ लीक आउट हो जाए इसके कहते हैं, लीक आउट होने वाले automatना है यह जो लीक आउटutetे है, इन फै्ट니 को हम क्या बोलते हैं, लेजर तो यह लेजर क्या होगया, सीधी होगई सेम फेस की होगया वो जो उपर पहरा बचा चोटा सा वो यह लिखा हुआ है मिरर्स वाली कहानी तो वो क्या होते हैं को ट्राइक करते रहते हैं और फिर एक डिरेक्शन के सारे कट्थे उसमें से निकल दे इसका मतलब यह बना कि जितनी लेजर बानरी है अंदर उतनी हमें नहीं मिल रही उनन तक हो यह बनां क्या पड़ला लाइट एम्पलिफिकेशन लाइट क्या होगी है एम्पलिफाई हो ओघार ही ठीक है यह यह आ अगया लेजर अब वकने क्या सीन होना है भाई साम यह आपके पास है यह जाएगे 20.61 में प्लास इसकी इंक्लिउड होगी 0.5 एलेक्ट्रोन वोल्ट क्या होगी इंक्लिउड काइनेटिक एनर्जी और यह जो हीलियम है अपने ग्राउंड डावल से कहां पर पढ़ी है मैटास्टेबल स्टेट में जाएंगे कौन से वाले में 20.66 एलेक्ट्रोन वोल्ट और यह ट्रांजिशन परफॉर्म करेंगे इससे लोगर एनर्जी लेवल में वह 18 इसारिया कितना है देखना तो देखो इनर्जी का डिफरेंस आया इदर इस इनर्जी का डिफरेंस कि क्या इमिट होंगी फटोन्स और यह इनर्जी का डिफरेंस कितना है 1.96 तो इतना इनर्जी का डिफरेंस कि क्या इमिट होंगी और अगर इस इनर्जी का डिफरेंस को हम इस फार्मूले से कालकुल जो वेवलंद इमिट होगी वह छेशो रखाल सी तना लिखा हो रिख लो यह भी छेशो रखाथीज है यह 600 कुछ है 632 ए ठाथीज इस रेंज की क्या इमिट होंगी आपके पास वेवलंद की रडियेशन और यह किसके खाते में आती है तो यह इमिट होगी ठीक है आगे अपने पास यूजिस नहीं यह पढ़ना है यूज़ भी पढ़ना हे हाज यह कि कर शॉ दोनौं करहा है है तो जूम्ह पढ़ना नहीं है जूम्ह तो एसके अदर होगा नहीं कल तसी काности चाना है डॉजए कल सबादो किलास होगी ठीक है? अब इसको देख लो आगे वाले को और इसके अंदर मुझे आप कोई बंदा ये बताए असली काम किस ने किया? हीलियम ने या नियोन ने? नियोन ने तो फिर नियोन क्या सा मीडियम हुआ? नियोन का वर डियूस करता है मोटे मोटे आपने याद कर लेने आपकी डेली लाइफ में यूस होते हैं सबसे पहला बताओ कहां पर यूस किया है डेली लाइफ में डेली लाइफ में रिमोट में वह वह वैसे वह आई आर में आ जाता है मेडिकल मेडिकल किड़नी वाले में ठीक है और किड़नी स्टोर में शादियां दे वेचलान आसते छतां दे यूपी सी का पता है किसी को यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड जिसको आप बार कोड कहते हो उसको कभी स्कैन करते हो देखा है ऐसे करके शून वह वह जो बार कोड रीडर है उसमें भी क्या लगी होती है यानि कि इदर हम क्या लेख लें यूपीसी बार कोड रीडर ठीक है यूनिवर्स्टी में जब आप जाओगे प्रेजेंटेशन के लिए लेक्चर लोगे न तो इतनी बड़ी प्रजेक्टर पर प् होती है तो यह थोड़ना करके बताता है यह रीडर लिखा हुए वह ऐसे लेजर मारता है इदर फिर और कहां पर यूज़ होती है पर टीचर के आथ में हाँ एक्स लख लाना यह मैं लेजर पढ़ा रहा हम तो एक्सरे में टिका हुआ अभी तक सब करों के साथ निशादे क स्पाइडर मैं देखी है स्पाइडर मैं का नोवे होमे का अपार्ट अबी मैटावर्स का उससे पहले का पार्ट किसी को पते पता नोवे होम या फार उसके अंदर एक बंदा होता है वह अपने आपको सूपर हिरो बनाना चाहता है मिस्टीरियो मिस्टीरियो चलावा कैसे पता करता है ड्रॉन से और उस ड्रॉन का नाम क्या होता है उस ड्रॉन के जब चलावे को क्या बोलतें इंगलीश में होलोग्राफी होलोग्राफी में भी क्या चल रही आती है लेजर्स और और आपकी वैल्डिंग ठीक है वैल्डिंग में यह आती है यह वैल्डिंग किसकी है इस्टील और मतलब के मल्टीबल आपके पास आजाते हैं इसके बाद एक और वैल्डिंग भी है गैस वैल्डिंग नहीं है रेटीना रेटीना क्या हता है आंग के अंदर ओफ आपके पास रेटीना की यहृता है रेटीना के आता है रेटीना रेटीना पीछे क्विलम वह उन्हमत्र ही आपके आंके वह एक फिलम के उपर तूट जाती है तो उसको क्या करना है जोड़ने हों के क्या बोलते है वैल्डिंग किससे यूज़ कि जाती यह लेजर से मऊस में ठीक है और आपके पास कटिंग और वैल्डिंग में यूज रहती है जो मौडरन आपके पास टिकनोलजी था उसके अंदर ठीक है किडनी स्टोन को डैमिज करने के लिए यूज रहती है फिर आपके पास ये लेजर बच्चों को तंग करने के लिए यूज रहती है फिर बिली को गुम्रा करने के लिए यूज़ उती है ऐसे करते रहो आईरन मैन के सूट में यूज़ उती है मार्वल के जो वैपन्स हैं उनमें से जो निकलती है लेजर वहां पर यूज़ उती है ठीक है उसके बाद लेजर आपकी वो एक क्या था किसी ने जो माई होती हो इनके मुकड़े पर बाल भूला आजाते हैं तो उसका लेजर ट्रीटमेंट होता है वह क्या हूता है लेजर ट्रीटमेंट बाल जट भू से खातम कर देती है ठीक है ठीक है अएड़ देखी थे ठीक है तो यह मैंने आठ साथ लिख दिखाओ स्टोन कट करने के लिए किड़नी टीटमेंट में ठीक है फिर आपके पास हमने एक्सरेय में पढ़ा था ना एक्सरेय कैंसर सेल को मिटा देती है चुंकर यह भी इंटेंस है अब इसका फाइदा क्या है इसका उस पे फाइदा क्या है किस पे ओए इधर देख एक्सरेय पे इसका फाइदा क्या है एक्सरेय इसका फाइदा यह है कि एक्सरेय इनर्जी ज्याद है वो फैल के आनी है इसकी इनर्जी काम है लेकर यह एक ही यह आपको पता होगा लेंफ वैसल्स यह पता नहीं क्या है यह मेडिकल के कोई होंगे इनकी बेमारियों को सभी करने के लिए होती है ठीक है फिर मशीन की वैल्डिंग में यूज होती है कि आपने देखो चुटे-चुटे सुराख जो होते हैं अच्छा आपने इंडेस्ट् आपने पाइप शुट कर रहे हैं जूस का डबा या नहीं आया वह लेजर ओन होगी यूजर प्रिंटिंग में यूज होती है यह जो आपकी जिरॉक्स में आती है शूं करके रेजर आती है फिर आपके पास अभी चैप्टर नमबर टैन में भी तो आपने पड़ा फस्ट है अच्छा इसमें ना इंपोर्टन ये एक तो टैली को में ये फ्यूजन डियक्शन वाला है जो फ्यूजन वाला है यह इदर आप इसको ऐसा ही समझ लो कि यह फ्यूजन को चीफ करने के लिए यूज होती है क्यों फ्यूजन में यूज होती है यह हम जब अगला